हेलो फ्रेंट्स, MS Civil Study पे आपका बहुत-बहुत स्वागत है। तो फ्रेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं कि जो हमारा online exam होने वाला है, वो उसमें second and fourth semester student को क्या-क्या परसानियों का सामना करना पड़ेगा और उनको पास होने में कितने नंबर की जरूरत पड़ेगी। अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं और अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीड हमारी चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटी को बजा दीजे ताकि हमारी ऐसी ही वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो friends जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो हमारा exam है वो online mode पर होगा और इसके साथ साथ आप यह भी जानते हैं कि वो objective होगा और उसमें 50 questions पूछे जाएंगे और जिसका timing डेड़ घंटे का होगा तो यहां पर second and four semester वाले student को परसानी की बात यहा है कि जो हमारे six semester student हैं उनका paper एक दिन में एक ही subject का exam होगा यानि कि उनका exam 22 से लेकर 26 के बीच में होगा और एक subject का paper एक ही दिन में होगा और वे लोग कहीं पर से भी अपना exam online mode पर दे सकते हैं या फिर अपने college से या फिर अपने personal laptop से या फिर कहीं पर साइबर कैफे से अपना exam online modes पर दे पाएंगे वह ही second and fourth semester student का भी exam online होगा और उनको भी 50 question दिये जाएंगे और उनका भी timing देड़ घंटे होगा जैसे कि six semester student को timing दिया गया था तो ऐसे में किसी भी प्रकार की परसानी की बात तो नहीं बनती है लेकिन यहाँ पर जो second and fourth semester student की परसानी की बात है वह या है कि हम सभी जानते हैं कि जितना time six semester student को दिया जाएगा उतना time second and fourth semester को भी दिया जाएगा लेकिन जो six semester student का exam है वा एक दिन में है एक ही subject का होगा लेकिन वही second and fourth semester student का exam उनकी कितने भी subject हो लेकिन उनके दो ही paper होगे तो मान लीजे जैसे कि civil second year में fourth subject है तो उनके दो exam होगे यानि कि दो-दो subject का paper होगा जिससे second and fourth semester student को काफी मेहनत करनी पड़ेगी और एक ही दिन में दोनों subject को पढ़कर जाना पड़ेगा अब बात करते हैं कि exam में कितने number लाना अनिवार है तो फ्रेंड जैसे कि आप सभी जानते हैं कि semester exam में पास होने के लिए 17 number लाना जरूरी है यानि कि हर subject में कम से कम 17 number आना जरूरी है तो यहाँ पर परसानी की बात या है कि six semester वाले student का एक subject का paper एक ही दिन में होगा और वा पचास number का होगा जिसका time डेड़ घंटे का होगा ऐसे में उनको असानी से 17 number आ जाएंगे लेकिन वहीं बात करते हैं second and fourth semester student को तो उनका एक दिन में दो या उससे अधिक exam देने पड़ेंगे और वा दो पार्ट में होगा जिसमें हमें दोनों पार्ट में 17 17 number लाना अनिवार है अगर हम example के मादधम से समझें तो मान लीजे civil के दो subject highway engineering and irrigation engineering है तो इन दोनों को मिला कर पूरा paper हमारा 50 number का दिया जाएगा जिसको जिसमें timing की बात कहें तो डेड़ घंटे का होगा और उसमें दो पार्टों में बांट दिया जाएगा first part highway and second irrigation engineering और दोनों में आपको 17 17 number लाना अनिवार होगा तो अब आप समझ ही गए होगे कि यहां पे second and fourth semester student को परसानी की बात क्या है यानि कि अगर हम simple सब्दों में कहें कि जो हमारे second semester के student हैं उनका एक दिन में एक ही exam होगा जिसके करण उनका पचास में 17 नंबर असानी से प्राप्त कर लेंगे लेकिन वहीं पे second and fourth semester के जो student हैं उनका एक दिन में दो से तीन exam हो सकते हैं जिसमें उनको एक या दो पार्ट म पेपर दिया जाएगा और जितने भी subject का paper होगा जैसे कि हमारे यहां पर दो subject के paper हैं तो फिर वहां पर हमें first part एक subject रहेगा and second part एक subject रहेगा तो एक दोनों पार्टों में हमें 17 17 नंबर यानि कि हमारा पूरा paper 50 नंबर में 34 नंबर लाना अनिवार है तो friends अब आपको कम time पे जेदा मेहनत करनी है तो अगर आपको विए वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को like करो comment करो और अपने दोस्तों के पास ज्यादा से ज्यादा शेयर करो तो दोस्तों मिलते हैं नेस्ट वीडियो पे और लाते हैं कुछ ऐसे ही interesting updates के बारे में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिन वंदे मातरम